नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने आखिरकार केंद्रीय बजट 2023-2024 जो है वो पेश कर दिया है। इस बजट की अगर बात की जाए तो युवाओं, महिलाओं और वरिष्ठ नागरिकों के लिए कई ऐलान किए गए हैं। और इस बार सबसे बड़ी बात इस बजट की ये रही कि 9 साल के बाद टैक्स स्लैब में आखिरकार बदलाव की घोषणा कर दी गई है, जिसका एक लंबे समय से इंतजार था देश की आम जनता को। वित्त मंत्री ने राहत देते हुए ऐलान किया कि अब 7 लाख रुपए तक की सालाना कमाई तक कोई भी जो है वो टैक्स नहीं देना होगा। जी हां, सबसे बड़ी खबर इस बजट से आपको बता दें कि पहले ये सीमा 5 लाख रुपए थी, जिसे अब 7 लाख रुपया कर दिया गया है। और बजट की सात प्राथमिकताओं के बारे में बात की गई, समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंचना, बुनियादी ढांचा और निवेश क्षमता को उजागर करना, हरी वृद्धि, युवा शक्ति और वित्तीय क्षेत्र, ये जो है सप्तऋषि इनको कहा गया। और आने वाले दिनों में अब जो बजट ये सामने आया, इसके मुताबिक अब आने वाले दिनों में मोबाइल फोन खरीदना सस्ता हो सकता है, वहीं सोना चांदी जो है वो खरीदना महंगा हो सकता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि सरकार ने मोबाइल फोन के कुछ जो पार्ट्स रहते हैं उन पर इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी है, घटा दी है, और सोना चांदी पर जो ड्यूटी है उसमें इजाफा किया गया है। अब ऐसे में आम आदमी की जेब पर इन चीजों का कितना असर पड़ता है वो तो आने वाले कुछ दिनों में या कुछ महीनों में पता लगेगा और उससे कितनी राहत मिलती है। आइए आपको बताते हैं सब कुछ क्या-क्या सस्ता हुआ है और क्या-क्या महंगा हुआ है जो सीधे तौर पर आम जनता से जुड़ा हुआ है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस दौरान क्या-क्या सस्ता किया गया इस बजट में। लिथियम आयन जो बैटरी रहती है जिससे जो है जो बनाने में इस्तेमाल होती है उसकी इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी गई है। टीवी पैनल के जो ओपन, अ, सेल रहते हैं उसके पुर्जों पर कस्टम ड्यूटी 5% से घटा करके 2.5% कर दी गई है। मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरिंग के लिए कुछ पार्ट्स पर कस्टम ड्यूटी घटा दी गई है जिससे मोबाइल फोन अब सस्ते हो जाएंगे। वहीं अगर बात की जाए तो लैब में बने हीरों की मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल, अ, जो सीड है उस पर ड्यूटी कम कर दी गई है, अब वो भी जो है सस्ता हो जाएगा। एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए चिप फीड पर, अ, जो कस्टम ड्यूटी रहती है वो कम कर दी गई है। क्रूड ग्लिसरीन पर कस्टम ड्यूटी 7.5% से घटा करके 2.5% कर दी गई है। और जो क्लीनिंग एजेंट इथाइल अल्कोहल रहता है उससे जो है कस्टम ड्यूटी खत्म कर दी गई है। तो यहां पर इन चीजों से बनने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं वो अब सस्ते होंगे। लेकिन इसी दौरान क्या-क्या महंगा होने वाला है उसके बारे में भी आपको बता दें। सिगरेट, सिगरेट पर जो है प्राकृतिक आपदा आपात ड्यूटी जो है एनसीसीडी जिसको कहा जाता है उसको 16% बढ़ाया गया, यानी कि सिगरेट अब महंगे होंगे। गोल्ड बार और प्लेटिनम से बने सामान की ड्यूटी बढ़ाई गई है। चांदी और उससे बने सामान पर ड्यूटी बढ़ाई गई है, यानी कि सोना चांदी अब जो है वो महंगा होगा।
कंपाउंडेड रबर पर जो ड्यूटी है उसको 10 फीसदी से बढ़ाकर के 25 फीसदी कर दिया गया है। किचन इलेक्ट्रिकल जो चिमनी रहती है उस पर कस्टम ड्यूटी साढ़े सात से बढ़ाकर पंद्रह फीसदी कर दी गई है, जो इंपोर्ट की जाती है, यानी कि जो किचन चिमनी बाहर से आती है उसके बारे में जो है अब वो महंगा हो गया है। और अब बात जीएसटी की करते हैं, जिसके दायरे में नब्बे फीसदी प्रोडक्ट आते हैं। दरअसल ऐसे कम ही प्रोडक्ट हैं जो बजट में सस्ते या महंगे होने जा रहे हैं, ज्यादा प्रोडक्ट नहीं है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण यह है GST, goods and services tax, यानी कि जीएसटी 2017 के बाद लगभग नब्बे फीसदी प्रोडक्ट की कीमत जो है वो अब जीएसटी पर निर्भर करती है, जिसे जीएसटी काउंसिल की तरफ से तय किया जाता है। और अगर मौजूदा समय की बात की जाए तो जीएसटी के टैक्स स्लैब में चार दरें हैं, पांच फीसदी, बारह फीसदी, अठारह फीसदी और अट्ठाईस फीसदी। आवश्यक वस्तुओं को इस टैक्स से छूट है या सबसे निचले स्लैब में रखा गया है। वहीं जीएसटी से जुड़े हुए जितने भी फैसले हैं, सभी फैसले जो जीएसटी के लिए काउंसिल बनाई गई है वो जीएसटी काउंसिल ही ये सभी फैसले लेती है। आखिरकार इस बजट की बात की जाए तो युवाओं के लिए बड़े ऐलान किए गए हैं। केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने बोला इस दौरान बजट पेश करते हुए कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 की शुरुआत की जाएगी। nirmala sitharaman ने बोला कि युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय अवसरों के लिए, यानी कि इंटरनेशनल अपॉर्चुनिटी के लिए, कुशल बनाने के लिए अलग-अलग राज्यों में तीस, thirty skill India international centre जो हैं वो स्थापित किए जाएंगे। युवाओं के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी यहां पर दी जा रही है इस बजट के मुताबिक। वहीं केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने बोला कि 740 एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों के लिए अगले तीन वर्षों में, आने वाले तीन वर्षों में अड़तीस हजार शिक्षकों, 38,000 टीचर्स और सहायक कर्मचारियों की भर्ती की जाएगी। एक बड़ा ऐलान किया गया आज के बजट में। वहीं केंद्रीय मंत्री nirmala sitharaman ने, केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने बोला कि तीन वर्षों में सैंतालीस लाख युवाओं को सहायता प्रदान करने के लिए एक अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षुत योजना के तहत जो है उनको प्रत्यक्ष लाभ जो है हस्ता, उसका जो हस्तांतरण है वो भी शुरू किया जाएगा। महिला सम्मान बचत पत्र की बात की गई, ये योजना शुरू होगी, इसमें महिलाओं को दो लाख तक की बचत पर साढ़े सात फीसदी का ब्याज दिया जाएगा। ऊर्जा सुरक्षा के क्षेत्र की बात हुई, इसमें जो है पैंतीस हजार करोड़ रुपए, थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में बीस हजार सात सौ करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। तो ये आज के बजट की बड़ी खबरें जो हम आपको बता रहे हैं इस बजट से जुड़ी हुई। वहीं प्रधानमंत्री आवास योजना, उसको अब छियासठ फीसदी बढ़ा करके सेवेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ रुपए जो है वो अब किया जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात की गई, भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए तीन जो है संस्थानों की स्थापना की जाएगी। ये तीन अलग-अलग प्रमुख संस्थानों में जो है वो स्थापित होंगे।
कृषि, स्वास्थ्य और शहरी विकास के लिए यहाँ पर जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर अब काम किया जाएगा, एआई पर काम किया जाएगा। वहीं रेलवे, जो पहले जिसका अलग बजट आता था, अब इसी बजट में जोड़ा जाता है पिछले कुछ समय से। रेलवे को अब तक का सबसे बड़ा आवंटन मिला है। बजट में रेलवे के लिए दो दशमलव चार शून्य लाख करोड़ रुपए के पूंजीगत जो है उसका प्रावधान किया गया है। यह अब तक का सबसे बड़ा आवंटन है रेलवे में। 2013-14 में जो आवंटन दिया गया था उसकी अगर तुलना करें, जब कांग्रेस का लास्ट सेशन था, नौ गुना ज्यादा बड़ा ये जो है रेलवे को आवंटन दिया गया है। बंदरगाहों को जोड़ने पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। 50 जो है अतिरिक्त एयरपोर्ट, हेलीपैड, वाटर एरोड्रोम का जो है वो नवीनीकरण इस दौरान जो है किया जाएगा, ताकि क्षेत्रीय कनेक्टिविटी, जो लोकल जो कनेक्टिविटी रहती है, उसको यहां पर बढ़ावा दिया जा सके। वहीं अगर बात की जाए तो 2014 से स्थापित मौजूदा एक सौ सत्तावन, वन फिफ्टी सेवन मेडिकल कॉलेजों के लिए अब उनके साथ साथ सह स्थान में एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज जो है स्थापित किए जाएंगे। उन सभी जो है मेडिकल कॉलेज के साथ नर्सिंग कॉलेज भी खोले जाएंगे। एक लाख प्राचीन पुरालेखों का डिजिटल जो है डिजिटलीकरण किया जाएगा, उनको डिजिटल कर दिया जाएगा। और nirmala sitharaman ने इस दौरान कहा कि प्रति व्यक्ति जो आय है वो दोगुनी से अधिक बढ़कर एक दशमलव नौ सात लाख रुपए हो गई है। इन नौ वर्षों में भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया में पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में बढ़ी है। ये सब अपने बजट के दौरान जो है वक्तव्य रखे गए केंद्रीय वित्त मंत्री की तरफ से। वहीं आगे nirmala sitharaman ने कहा कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान जो है उसको शुरू किया गया है। सदियों तक शिल्पकारों ने अपने हाथों से चीजें रचकर भारत को प्रसिद्धि दिलाई है। वो जो बनाते हैं, जो भी चीजें बनाते हैं, उसमें आत्मनिर्भर भारत की सच्ची आत्मा है, ये भी कहा गया। वहीं आगे उन्होंने बोला कि इस नई योजना के जरिए उनकी बनाई हुई चीजों की गुणवत्ता में सुधार आएगा और बाजार तक उनकी पहुंच बढ़ेगी। उन्हें स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी, उनको भी स्किल ट्रेनिंग से जोड़ा जाएगा। ब्रांड प्रमोशन हो सकेगा इससे, जिससे बड़े पैमाने पर जो महिलाएं हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग है, उनको इस चीज का सीधे तौर पर फायदा मिलेगा। उसके अलावा बात की गई, हम हरित ईंधन, हरित ऊर्जा, हरित खेती जैसी जो है कई योजनाएं चला रहे हैं, ये कहा गया वित्त मंत्री, केंद्रीय वित्त मंत्री की तरफ से। और आगे बोला कि इन हरित प्रयासों से कार्बन को जो है उसका कम करने में जो है उसका मदद मिलेगा और ग्रीन जॉब के मौके जो है वो बढ़ रहे हैं। तो ये सब मुख्य बातें थी आज के इस बजट की, जिसको लेकर के पिछले कुछ दिनों से कयास लगाए जा रहे थे। हालांकि विपक्ष ने इसको लेकर के जो है राजनीति शुरू कर दी है। महबूबा मुफ्ती ने बोला है कि वह, वही बजट है जो आठ नौ साल से बजट चल रहा है, लेकिन इस बजट में सबसे बड़ी बात जो देखने को मिल रही है वो है टैक्स स्लैब की। टैक्स स्लैब जो है वो छह से घटा करके पांच कर दिए गए हैं। पांच लाख रुपए तक जो है पहले टैक्स नहीं देना होता था, अब उसको बढ़ा करके सात लाख रुपया कर दिया गया है, जिसकी उम्मीद की जा रही थी कि क्या ये पांच से बढ़ाकर साढ़े पांच किया जाएगा या फिर छह लाख किया जाएगा, लेकिन यहां पर सरकार ने मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए इस पांच लाख रुपए से बढ़ाकर इसको जो है सात लाख रुपए कर दिया। अब आपने इस बजट को कैसे देखा, आपका क्या कहना है, आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।